नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Kirtiman future classes में। तो आज आप लोग सीखने वाले हैं एक बहुपद में दूसरे बहुपद का भाग कैसे दिया जाता है। बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, हम आपको बिल्कुल आसानी से समझाएंगे। चलिए, जैसे हमने पहला क्वेश्चन लिया है, भाग देना है चौदह एक्स स्क्वायर प्लस तेरह एक्स माइनस पंद्रह में हमको भाग देना है सात एक्स माइनस चार का। ये द्विघात बहुपद है, इसमें हमें भाग देना है सात एक्स माइनस चार। तो चलिए बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, बिल्कुल आसानी से सीख जाएंगे। चलिए देखिए, यहाँ क्या है, सात एक्स है और यहाँ क्या है, चौदह एक्स स्क्वायर है। हमको हमको सोचना होगा कि हम किस चीज़ से गुणा कर दें कि यहाँ क्या आ जाए, चौदह एक्स स्क्वायर आ जाए। यहाँ देखिए क्या है, सात एक्स माइनस चार है, लेकिन हमको ये पहला वाला पद जो है यहाँ क्या है, चौदह एक्स स्क्वायर है, तो हमको इसमें किसी ऐसे चीज़ से गुणा करना होगा, यानी चर या अचर राशि से गुणा करना होगा जिसका गुणा करने पर ये पहला वाला यानी चौदह एक्स स्क्वायर आ जाए। अगर हम देखिए सात एक्स, अगर हम दो एक्स दो एक्स का गुणा इसमें कर देंगे तो क्या हो जाएगा, आपको ऐसा सोचना पड़ेगा, दो में सात का गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, चौदह, और एक्स का गुणा एक्स में करेंगे तो चौदह एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इस प्रकार आपको सोचना पड़ेगा। ये जो पहला पद होगा, जो जिसमें हमको भाग करना होगा, उसका जो पहला पद होगा उसमें हम जिससे भाग करना होगा उसमें हम किसी ऐसे चर या अचर राशि से गुणा करके ये पहले पद के बराबर हमको करना होगा। तो चलिए, जैसे यहाँ देखिए क्या है, सात एक्स माइनस चार है। अगर हम सात एक्स में दो एक्स का गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा, चौदह एक्स स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि सात में दो का गुणा करेंगे चौदह हो जाएगा, एक्स में एक्स का गुणा करेंगे तो चौदह एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो चलिए गुणा करते हैं तो क्या हो जाएगा, सात दूनी चौदह एक्स स्क्वायर हो गया। देखिए दो का हमने गुणा सात में किया तो चौदह हो गया, एक्स का गुणा एक्स में करेंगे एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इसमें और इसमें दोनों में गुणा होगा, क्योंकि हम दो एक्स का गुणा कर रहे हैं तो इसमें और इसमें दोनों में होगा। तो हम क्या करेंगे, इसका गुणा इसमें भी करेंगे। यहाँ चिन्ह किसका है, माइनस का है तो माइनस हो जाएगा। यहाँ प्लस का चिन्ह है, यहाँ देखिए किस चीज़ का चिन्ह है, यहाँ प्लस है छुपा हुआ है, तो प्लस का गुणा माइनस में करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। दो चौक आठ हो गया। देखिए यहाँ क्या हो गया, आठ एक्स हो गया। भाग में क्या करते हैं, घटाते हैं, तो चलिए हम ऐसे करके घटा देंगे। यहाँ देखिए क्या चिन्ह है, यहाँ चिन्ह किस चीज का है, प्लस का है, यहाँ कुछ नहीं है। अगर कोई भी संख्या या चर या अचर राशि दी गई है, अगर उसके सामने कोई भी चिन्ह नहीं है तो प्लस का चिन्ह छुपा हुआ रहता है। तो यहाँ देखिए प्लस का चिन्ह छुपा है, भाग में क्या करते हैं, घटा देते हैं। तो यहाँ देखिए प्लस है तो घटाएंगे तो यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ देखिए माइनस है तो प्लस हो जाएगा, चिन्ह बदल जाएंगे। अगर माइनस का चिन्ह होगा तो प्लस हो जाएगा, अगर प्लस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह हो जाएगा। आप इसको ध्यान रखेंगे और बिल्कुल आसानी से कर लेंगे। तो देखिए यहाँ प्लस का चिन्ह है तो माइनस हो जाएगा, यहाँ माइनस का चिन्ह है तो प्लस हो जाएगा। देखिए यहाँ क्या है, इसके आगे क्या है, प्लस है, यहाँ प्लस है और यहाँ माइनस। अब इस चिन्ह के साथ लिया जाएगा, ये जो माइनस का चिन्ह है और यहाँ प्लस का चिन्ह है, तो प्लस चौदह एक्स स्क्वायर में से हम माइनस चौदह एक्स को घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, ये इससे क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। देखिए यहाँ क्या है, प्लस तेरह एक्स और यहाँ क्या है, प्लस आठ एक्स। अब इसे इस माइनस से हमको कोई लेना देना नहीं, इससे हमें कोई मतलब नहीं, इस प्लस से अब हमें मतलब है। तो प्लस और प्लस क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे, और तेरह में आठ को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, आठ तीन ग्यारह यानी इक्कीस हो जाएगा। तो यहां से क्या हो जाएगा, इक्कीस एक्स हो गया। इसको हम उतार लेंगे, यहाँ माइनस पंद्रह हम लिख लेंगे। बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले हमने क्या किया है, देखिए क्या है, सात एक्स माइनस चार है, हमको भाग देना है चौदह एक्स स्क्वायर प्लस तेरह एक्स माइनस पंद्रह में भाग देना है सात एक्स माइनस चार का। तो देखिए यहाँ पहला पद क्या है, चौदह एक्स स्क्वायर है, लेकिन यहाँ क्या है, सात एक्स है। हमको आपको सोचना होगा कि हम कौन से चर या अचर राशि को एक साथ या अलग अलग भी जिस प्रकार से गुणा करना होगा, जिस प्रकार देखेंगे उस प्रकार हम यहाँ यहाँ अगर चर केवल यानी x का ही गुणा होता तो हम x का ही गुणा करते हैं, अगर दो का गुणा होता तो दो का ही गुणा करते हैं। अगर यहाँ हमको मान लीजिए हमको चौदह केवल x ले आना होता तो दो का गुणा कर देते, लेकिन यहाँ चौदह एक्स स्क्वायर ले आना है तो हमने दो एक्स का गुणा किया, क्योंकि दो का गुणा सात में करेंगे तो चौदह हो जाएगा, x का गुणा x में करेंगे तो एक्स स्क्वायर। बस केवल आपको यही ध्यान रखना है कि जिसमें हमें भाग देना है उसका पहला पद आपको किसी ना किसी प्रकार से सोचकर गुणा करके चर या अचर राशि का गुणा करके पहले पद को ले आना ही है। तो चलिए हमने ये पहला पद लेकर आया, सात एक्स में हम दो एक्स का गुणा करेंगे तो चौदह एक्स स्क्वायर होगा, इसका गुणा इसमें भी होगा। देखिए यहाँ प्लस का चिन्ह है, प्लस का गुणा माइनस में करेंगे तो माइनस हो जाएगा, दो का गुणा चार में करेंगे तो आठ एक्स हो गया। यहाँ देखिए भाग में क्या करते हैं, घटा देते हैं, तो यहाँ प्लस है और यहाँ देखिए यहाँ भी प्लस है, तो प्लस है तो माइनस हो जाएगा, अगर माइनस है तो प्लस हो जाएगा। बस इसका आप विशेष ध्यान रखेंगे। तो देखिए प्लस है और ये माइनस है, इस चिन्ह से हमसे कोई लेना देना नहीं, ये माइनस इस चिन्ह को माना जाएगा। तो यहाँ प्लस और यहाँ माइनस ये कैंसिल हो जाएगा। ये देखिए प्लस तेरह एक्स और प्लस आठ एक्स, तो क्या हो गया, आठ तीन ग्यारह यानी इक्कीस एक्स माइनस पंद्रह। तो चलिए अब देखिए किससे भाग जाएगा। देखिए यहाँ क्या है, सात एक्स है और यहाँ क्या है, इक्कीस एक्स है। देखिए यहाँ क्या है, सात एक्स है, लेकिन यहाँ क्या है, इक्कीस एक्स है। तो हम किससे भाग दे दें, यहाँ हम किस चीज का गुणा कर दें कि ये इसके बराबर हो जाए। अगर हम यहाँ देखिए, अगर हम यहाँ देखिए प्लस ले लेते हैं, प्लस हम क्यों लेंगे, क्योंकि हम प्लस के साथ क्या लेंगे हम, देखिए यहाँ क्या है, सात एक्स है, लेकिन यहाँ हमको कितना ले आना है, इक्कीस एक्स ले आना है। तो प्लस के साथ हम तीन लेंगे, तो तीन का गुणा हम सात में करेंगे। देखिए तीन सात क्या हो जाएगा, इक्कीस एक्स हो गया। यहाँ देखिए प्लस है, इसके आगे क्या चिन्ह है, प्लस है, तो प्लस का गुणा करेंगे तो प्लस ही हो जाएगा, इसके आगे प्लस हो जाएगा, लेकिन लिखने की कोई जरूरत नहीं, लिख भी देते हैं। यहाँ क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो क्या हो गया, सात त्रिक इक्कीस हो गया। अब इसका गुणा इसमें भी करेंगे, तीन चौक क्या हो जाएगा, तीन चौक, यहाँ देखिए प्लस का गुणा माइनस में करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस हो गया, तीन चौक क्या हो जाएगा, बारह हो गया। तो इसको आप क्या करेंगे, घटा देंगे। देखिए यहाँ क्या है, प्लस का चिन्ह है तो क्या हो जाएगा, माइनस। अगर देखिए यहाँ माइनस का चिन्ह है तो प्लस हो जाएगा। यहाँ देखिए यहाँ इसके आगे क्या है, प्लस का चिन्ह है तो प्लस और माइनस क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे। तो ये इससे क्या हो गया, कैंसिल हो गया। यहाँ देखिए माइनस पंद्रह प्लस बारह, देखिए माइनस पंद्रह में आप जब बारह को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ये देखिए पंद्रह में से बारह घट जाएगा और चिन्ह बड़े का लगेगा, यानी पंद्रह के आगे का चिन्ह क्या है, माइनस का है, तो क्या करेंगे, पंद्रह में से हम बारह को घटाएंगे तीन हो जाएगा, और बड़े का चिन्ह यानी पंद्रह के सामने का चिन्ह क्या है, माइनस का है, तो माइनस तीन हो जाएगा, क्योंकि पंद्रह क्या है, बड़ा है, पंद्रह में से हम बारह को घटाएंगे तो तीन आएगा, लेकिन बड़े का चिन्ह लगाएंगे माइनस, तो यहाँ से क्या आएगा, माइनस तीन, यही क्या हो जाएगा, शेषफल हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे। इस प्रकार आपको सोचना होगा, आप जितना ही सोचेंगे उतना ही सरल तरीके से क्वेश्चनों को सॉल्व कर सकते हैं। इस प्रकार आपको सोचना होगा और बिल्कुल आसानी से क्वेश्चनों को सॉल्व कर सकते हैं। हम आपको एक दे देते हैं, उसको आप जरूर कमेंट बॉक्स में हल करके उसका आंसर बताएंगे। शेषफल आपको बताना है। जैसे हम दे देते हैं क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, यहाँ देखिए आप बिल्कुल ध्यान से देखिए और इसका कमेंट बॉक्स में जरूर उत्तर देंगे। जैसे है एक्स स्क्वायर माइनस अट्ठारह एक्स प्लस उनहत्तर में हमको भाग देना है, आपको भाग देना है एक्स प्लस पाँच। ये आप भाग देकर जरूर बताएंगे इसका शेषफल क्या आएगा। शेषफल, शेषफल आप जरूर बताएंगे कितना निकल कर आएगा, कमेंट बॉक्स में आप जरूर इसका आंसर देंगे। उम्मीद करते हैं हमने जो आपको समझाया आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे और इस प्रकार बड़े से बड़े बहुपद में एक बहुपद में दूसरे बहुपद का भाग कर सकते हैं। इस प्रकार बिल्कुल सिंपल तरीके से कर सकते हैं, केवल आपको थोड़ा अपना दिमाग लगाना होगा, सोचना होगा और इस आधार पर आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको समझ में जरूर आया होगा। समझ में आया हो तो रिक्वेस्ट है एक दिल से लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि हमको, हमने आपको बताने के लिए बहुत परिश्रम किया है। तो उम्मीद करते हैं आप एक लाइक जरूर करेंगे। नए हैं यानी अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, पास में बने बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा, जिससे मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं आप तक बिल्कुल आसानी से पहुंच जाए, आप बेहतर से बेहतर सीख पाएँ। उम्मीद करते हैं आपको समझ में जरूर आया होगा, तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। अपना परिवार, ये kirtiman future परिवार बड़ा होगा तो हम क्या करेंगे, जल्द ही लाइव पढ़ाएंगे, तो आप ज़रूर ऐसा करेंगे। उम्मीद करते हैं आप ज़रूर ऐसा करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ज़रूर शेयर करिएगा। चलिए फिर मिलेंगे नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, भारत माता की जय।